नमस्ते दोस्तों तो आज की रेसिपी बहुत ख़ास होने वाली है। आज का केक डेकोरेशन बहुत ख़ास होने वाला है और आज मैं फुल डिटेल रेसिपी दिखाऊंगी कि मैं कैसे अपना केक बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है अपना होममेड प्रीमिक्स और उसमें मैं डाल रही हूँ वेजिटेबल ऑयल। और ये मेरे घर का होममेड प्रीमिक्स है, जैसा मैं हर वीडियो में बताती हूँ। और यहाँ पर मैं नॉर्मल वाटर से इसे मिक्स करूँगी। और मैं होममेड प्रीमिक्स में अच्छे से मिल्क पाउडर डालती हूँ, इसलिए मैं इसे दूध से मिक्स नहीं करती, मैं नॉर्मल वाटर से मिक्स करती हूँ। और आज यहाँ पर बनने वाला है mixdfruitcake, तो इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डाला है मिक्स फ्रूट एसेंस। और बस मैं इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि ये कैसी है और हमें बिल्कुल ऐसे ही बनाना है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मिक्स करने के बाद कितना ग्राम हुआ है। तो अगर आप एक साथ बहुत सारे बैटर्स बनाते हैं दो तीन केक के लिए, तो आप इस तरह से इसको डिवाइड कर सकते हैं। और आज मैं आपको कढ़ाई में बेक करके दिखाऊंगी केक। जो लोग ये बहाना बनाते हैं कि हमारे पास तो है ही नहीं ओवन, हमारे पास तो है ही नहीं ओटीजी, हम कैसे बेक करें अपने केक को, तो आप देख सकते हैं कि हम कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं ले लूँगी ट्रोपोलाइट का अपना व्हिपिंग क्रीम, और ये नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कितना क्रीम लिया है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा केक के ऊपर डिज़ाइन नहीं डालनी है। यहाँ पर हमारा केक आज बनने वाला है सेमी फॉन्डेंट केक, तो इसलिए मैं यहाँ पर बिल्कुल आज 200 ग्राम से भी मैं कम क्रीम लेने वाली हूँ, लिया है मैंने। और मैं यहाँ पर इसे अच्छे से विप करूँगी और मैं आपको विप करके भी दिखा रही हूँ इसलिए ताकि आपको पता चले कि हमें कैसी व्हिपिंग क्रीम चाहिए, कितनी देर तक हमें इसे विप करना है और मैं इसे कैसे अच्छे से क्लीन कर रही हूँ आज मैं ये भी आपको दिखा रही हूँ।
और मेरी क्रीम बिल्कुल अच्छे से विप्ड हो गई है, आप देख सकते हैं। और मैं इसी तरीके का क्रीम यूज़ करती हूँ, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं होना चाहिए। तो आज मैं सेमी फॉन्डेंट केक बनाऊंगी और यहाँ पे मैंने ले लिया है अपना वाइट कलर का फॉन्डेंट और मैं इसे रेक्टेंगल शेप में काट रही हूँ। और यहाँ पे आज का जो थीम है वो lawyerthemecake है। और मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि मैं इसे पहली बार बना रही हूँ, मैं इसे दूसरी बार बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैं एक पेपर बेसिकली बनाऊँगी और इसे रोल कर लूँगी, जैसे पेपर को रोल करके रखा रहता है वैसा कुछ मैं यहाँ पर बना रही हूँ। और दो तीन फ़ोटोज़ केक की मेरे कस्टमर ने मुझे दिखाई थी और वो दो तीन केक को देखने के बाद उसमें थोड़ी-थोड़ी चीज़ें ऐड करके मैंने इसे बनाया है। थोड़ा कुछ इस केक से, थोड़ा कुछ उस केक से डेकोरेशन, डेकोरेशन नहीं, थिंग्स जो मुझे उसके ऊपर रखने थे वो चीज़ें सिलेक्ट करके मैंने फाइनली ये केक बनाया है।
और ये हाफ़ के जी का केक है तो मुझे बहुत सोच समझ के बहुत ज़्यादा चीज़ें इसके ऊपर मैं नहीं रख सकती, इसलिए मैंने बिल्कुल ही अच्छे से अपने क्लाइंट को सजेस्ट किया कि ये हाफ़ के जी के केक में आप बहुत सारी चीज़ें रख नहीं सकते हैं, तो वो भी इस बात से एग्री हुई और मैंने चार, तीन चार चीज़ें ही अपने केक के ऊपर रखा और आप देख सकते हैं कितना सुंदर हमारा रिबन यहाँ पर बन चुका है। और ये जो मैंने साइड में रिबन के यहाँ पर थोड़ा सा वी शेप कट दूंगी, इससे बिल्कुल हमारा ओरिजिनल थ्रेड के जैसा ये दिखेगा, रिबन के जैसा, और ये काफ़ी अच्छा दिख रहा था और मेरे कस्टमर को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। उन्होंने भी काफ़ी तारीफ़ की और मैंने बहुत ही अच्छे से इस बार सारी चीज़ें बनाई थी और आपको भी ये बहुत पसंद आने वाला है। और यहाँ पे मैंने ले लिया है बिल्कुल ब्लैक कलर का फॉन्डेंट और ये भी मैंने कलर मिलाकर ही बनाया है। हालांकि उतना ब्लैक नहीं बन पाता, अगर आप बाहर से ब्लैक कलर का फॉन्डेंट लें तो मुझे लगता है वो ज़्यादा बेटर होगा। और मैंने यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बटर पेपर पे एक ड्रेस का मैंने डिज़ाइन बनाया है और उसी ड्रेस को मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रही हूँ। जो लॉयर्स ड्रेस पहनते हैं ना, वही वाला ये ड्रेस है। और मैं यहाँ पर सीज़र की हेल्प से इसे कट कर लूँगी और थोड़े जो साइड के एजेस हैं उसे अच्छे से शार्प कर लूँगी। और ये हाफ़ के जी के केक में सच में बहुत ही सोच समझ के हमें डालना होता है सारी चीज़ें, क्योंकि उस पर बहुत सारी चीज़ें हम नहीं रख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ले लिया है एडिबल पेन। जी हाँ, ये एडिबल पेन होता है, इसे हम खा सकते हैं और ये हार्मफुल नहीं होता है। तो बस यहाँ से मैं थोड़ी सी डिटेलिंग मैंने यहाँ पर दी है ताकि वो प्रॉपर ड्रेस की तरह दिखे। और यहाँ पर मैं वाइट कलर का बिल्कुल पतला पतला दो स्ट्रिप्स काट लूँगी और वो जो टाई होती है उनकी वो वैसा कुछ यहाँ पर मैं बनाऊँगी। और पहली बार जब मैंने वहाँ लगाया तो थोड़ा बड़ा हो गया था, फिर मैंने उसे दोबारा कट करके उसे एडजस्ट किया। जब हम इस तरह का कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं, ये देखिए थोड़ा बड़ा था तो मैंने इसे दोबारा फिर से कट किया। तो कभी भी हम इस तरह का कोई डेकोरेशन बनाते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि इसे एडजस्ट करने में बहुत थोड़ा सा टाइम एक्स्ट्रा हमारा जाता है। और ये चीज़ आपको सच में बहुत ये चीज़ें टाइम टेकर होती है, तो मुझे ऐसा लगता है कि इस हिसाब से ही हमें अपने केक का प्राइस लेना चाहिए। तो मैंने आगे मैं आपको बताऊंगी कि मैंने इसका कितना चार्ज किया है। और यहाँ पे मैं एक बुक बना लूँगी और यहाँ पे मैं बिल्कुल बुक बनाने की कोशिश कर रही हूँ। और इस तरह से मैं थोड़ा सा इसे फ्लैट कर लूँगी और चारों तरफ से इसे अच्छे से प्रेस करते हुए एक अच्छा सा शेप रेक्टेंगल बना लूँगी। और वहाँ पे मेरा बुक बन के रेडी हो चुका है और यहाँ पे मैं उसकी कवर बनाने की तैयारी कर रही हूँ। और ये सच में थोड़ा टाइम लगता है हमें, तो इस हिसाब से ही हमें इसका भी चार्ज लेना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि इसे बनाने में मुझे तो सच में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें मैंने इस केक के ऊपर बनाई है और ये आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से इसे काट रही हूँ। और मैंने बुक्स में भी पतले पतले बिल्कुल लाइन दिए हैं, अगर आपको दिखे तो देखिएगा ध्यान से। ये बिल्कुल ओरिजिनल बुक के जैसा ही लग रहा था। और मैंने इसके ऊपर लॉ भी लिखा है बाद में, देख सकते हैं कितना खूबसूरत हमारा यहाँ पर बुक बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा वाइट कलर का फॉन्डेंट मैंने लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा ब्राउन कलर मिलाया है और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और मैं इससे बनाऊँगी हैमर। और ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स नहीं होगा, लेकिन जब ये अच्छे से मिक्स नहीं हुआ था तो सच में ये बिल्कुल ही लकड़ी का जो टेक्सचर होता है वैसा ही कुछ डिज़ाइन इस पे बन के आया था। और मुझे सच में बहुत ही अच्छा लगा ये टेक्सचर जो हल्का सा बिल्कुल वुडन टेक्सचर आया था इसके ऊपर। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से हैमर बना रही हूँ। और ये हाफ़ के जी का केक है तो मुझे बिल्कुल छोटा-छोटा यहाँ पर वो सारी चीज़ें बनानी है ताकि उसके ऊपर सेट हो सके। अगर आपको फुल मेज़रमेंट लेना है कि वो सारी चीज़ें उसके ऊपर केक के ऊपर फिट हो पा रही है कि नहीं, तो आप जिस टिन में आपने केक को बेक किया है उस टिन को उल्टा करके उसके ऊपर रख के आप देख सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा तरीका होता है ये देखने का कि आपका सारा चीज़ उस पर आ रहा है कि नहीं। और क्रीम लगाने से थोड़ा आधा आधा इंच चारों तरफ बढ़ जाता है तो वो भी एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम सारी चीज़ें मेज़र कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिटेलिंग भी कर रही हूँ, जो हैमर में और लकड़ी में जो होता है वो हल्की सी डिटेलिंग, जिससे ये बिल्कुल रियलिस्टिक दिखेगा और ये काफ़ी ओरिजिनल दिखने दिखता है जब, तो वो दिखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। और इस तरीके से मैं ये सारी चीज़ें यहाँ पर बना लूँगी। और ये उसकी डंडी बन रही है और इसमें मैं टूथपिक लगाऊँगी ताकि वो अच्छे से आपस में सेट हो जाए। और यहाँ पे मैं वो आगे का पार्ट बनाऊँगी और इसे दोनों तरफ से अच्छे से मैं रोल करने के बाद थोड़ा सा ऐसे हल्के से दबाएंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से हमारा ये शेप बन जाएगा। और इसमें भी मैं थोड़ी सी डिटेलिंग दूंगी ताकि बिल्कुल ये रियल दिखे। और ये बिल्कुल वुडन टेक्सचर ही इस पर आया था। सच में ये बहुत ही खूबसूरत था और मुझे बहुत अच्छा लगा और मेरे क्लाइंट को भी अच्छा लगा। और इस तरह से आप भी बना सकते हैं। और मैंने इस तरीके का जो पहले केक बनाया था, आज से लगभग एक साल पहले इस केक को बनाया था और मुझे बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं था फॉन्डेंट का, और मैं फॉन्डेंट का वर्क उतना ज़्यादा नहीं करती थी। तो मुझे जब भी इस तरीके के कोई भी ऑर्डर्स आते थे तो सच में मैं थोड़ी सी घबरा सी जाती थी कि मैं बना पाऊँगी कि नहीं। मुझे थोड़ा सा इस तरह की चीज़ें बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और मुझे बिल्कुल भी <laughs> इंटरेस्ट नहीं था इस तरह की चीज़ें बनाने में। और उस टाइम पे मेरी बेटी ने काफ़ी मेरी हेल्प की थी, काफ़ी सारी चीज़ें उसने मुझे बना कर दी थी, तो मेरा काम हो गया था। पर इस बार बिल्कुल भी उसके पास टाइम नहीं था कि वो मेरी हेल्प कर सके, तो इस बार मैंने ही खुद से सारी चीज़ें बनाई है। और यहाँ पे मैंने बिल्कुल पतला सा ले लिया है अपना टूथपिक, उसे बिल्कुल पतला सा काट लिया है मैंने और दोनों में एक दूसरे को अच्छे से मैं जोड़ दूँगी ताकि ये एक दूसरे से अटैच रहे। तो इस तरह से मैं सारी चीज़ें बनाऊंगी। और अभी मैंने एक पेपर बना लिया है और एक ड्रेस भी बना ली है और यहाँ पर मेरा हैमर भी तैयार हो गया है। और यहाँ पे मैंने उसी ब्राउन कलर से, ब्राउन कलर के फॉन्डेंट से एक सर्कल शेप काटा है और मुझे ये थोड़ा सा अनइवन सा लग रहा था तो मैंने लिया दूसरा एक ढक्कन और उससे मैंने यहाँ पर एक सर्कल शेप काट लिया है। और उसके बाद मैं इसके ऊपर फिर से एक टेक्सचर बनाऊंगी बिल्कुल हल्का सा। आप देखिए कितना खूबसूरत ये बन के तैयार होता है, बिल्कुल रियल दिखता है और इसके ऊपर ही हमारा हैमर आने वाला है। तो जैसा मैंने पहले बताया है कि मैं आज mixdfruitcake बनाने वाली हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर आज तीन चार फ्रूट्स क्रश को मिलाकर एक mixdfruitcake बनाऊंगी। और मेरे कस्टमर ने मुझे स्पेशल रिक्वेस्ट की थी कि उन्हें पाइनएप्पल नहीं चाहिए उसमें, तो इस वजह से मैंने यहाँ पर पाइनएप्पल नहीं डाला है, वरना मैं पाइनएप्पल के चंक्स डालती हूँ और उसे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह से मैंने स्ट्रॉबेरी, ब्लूबेरी, कीवी और मैंने लिया है लीची और इसको मैं अच्छे से बिल्कुल मिला लूँगी। और यहाँ पे मेरा केक रेडी हो चुका है और पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। तो बस यहाँ पर मैं अपने केक टिन से निकाल लूँगी अपने केक को। और जैसा कि हमेशा मैं बताती हूँ, मैं इसे तीन लेयर में कट करूँगी। और आज का जो मेरा केक है बहुत ही ज़्यादा जालीदार और बहुत ही ज़्यादा मॉइस्ट बना था। और ये पूरा मेज़रमेंट आपने तो देखा ही है शुरू में मैंने कैसे बनाया है। तो इस तरीके से आप भी बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल मॉइस्ट केक बना सकते हैं और बिल्कुल अपने होममेड प्रीमिक्स से ही बना सकते हैं। अगर आपके क्लाइंट रिक्वेस्ट करते हैं कि उन्हें बिल्कुल मार्केट जैसा केक चाहिए तो आप प्रीमिक्स भी यूज़ कर सकते हैं, वनीला प्रीमिक्स, और उस तरह से आप बिल्कुल मार्केट वाला केक बना सकते हैं।
यहाँ पे मैं ऊपर वाले पार्ट को रिमूव कर रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा, ये सोकिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो मैंने ऊपर वाले पार्ट को हल्का सा रिमूव कर लिया है। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया है, मैं हमेशा अपने केक को नॉर्मल वाटर से ही सोक करती हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ पर नॉर्मल वाटर से सोक किया है। और आज मैंने एक केजी का जो बेस होता है वो लिया है केक बोर्ड, क्योंकि कुछ इसकी डिज़ाइनिंग ऐसी थी कि मुझे थोड़ा सा बड़ा वाला बोर्ड लेना था, तो इसलिए मैंने यहाँ पर बड़ा वाला बोर्ड लिया है। और मैं आगे दिखाऊंगी कि मैंने इस पूरे केक बोर्ड को ब्लैक कलर की क्रीम से मैंने इसे कवर किया है, जिस तरह से मेरे क्लाइंट ने मुझे मुझे बताया था। और काफ़ी देर तक हमारी बात हुई और उन्होंने पूरा अच्छे से मुझे डिटेल में समझाया कि मुझे क्या-क्या चीज़ें प्लेस करनी है केक के ऊपर और कैसे करना है। तो इस तरह से मैंने अपना पूरा आज केक का अच्छे से बात करने के बाद ही मैंने इसका ऑर्डर लिया। और जो चीज़ें पॉसिबल नहीं है आप बिल्कुल क्लियर अपने क्लाइंट को बोल सकते हैं, उन्हें समझा सकते हैं, ताकि बाद में कोई ऐसा टेंशन वाली बात ही ना रहे कि उन्होंने जो बोला था वो तो बिल्कुल है ही नहीं। तो इस तरह से आप शुरू में ही डील करते समय ही आप को जो लगता है कि वो पॉसिबल नहीं है उसे आप उसी वक्त उनको समझाकर बताकर थोड़ा सा चेंजेस आप कर सकते हैं। जैसे उन्होंने शुरू में मुझे बोला था कि मुझे पूरी ब्लैक कलर की क्रीम चाहिए, केक चाहिए, तो मैंने उन्हें बताया कि ये चॉकलेट गनाश से ही पूरा डार्क ब्लैक आ सकता है, हम क्रीम को बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा ब्लैक कलर नहीं कर सकते हैं। तो फिर उन्होंने टोटली चेंज करने बताया और इस तरह से मैंने थोड़ा सा चेंजेस किया अपने केक की डिज़ाइन को, केक की डिज़ाइन को नहीं, केक के कलर को। तो इस तरह से वो भी एग्री हुई इस बात पे। तो इस तरीके से कभी भी जब हमें डील करना होता है तो पूरा सोचते हुए, इमेजिन करते हुए, समझते हुए ही हमें डील करना चाहिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने दूसरी लेयर लगाई है और इसके ऊपर मैं सारा का सारा क्रश डाल दूंगी। और मैंने फर्स्ट लेयर में वाइट चोको चिप्स नहीं डाला था, मैं भूल गई थी, तो इसलिए मैं दूसरी लेयर में वाइट चोको चिप्स डालूंगी। इस तरह के फ्रूट केक में मैं वाइट चोको चिप्स डालती हूँ और चॉकलेट केक रहता है तो मैं उसमें डार्क चोको चिप्स डालती हूँ, जिससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ा सा अलग जब हम देते हैं तो उन्हें भी अच्छा लगता है, खाने वाले को भी, क्योंकि इस तरह से आपको बेकरी में तो सच में बिल्कुल नहीं मिलने वाला है। और मैंने ऊपर में सबसे नीचे वाली लेयर को लगाया है उल्टा करके, और जब से मैंने नीचे वाली लेयर को केक के ऊपर लगाना अभी जस्ट मैंने शुरू किया है तो हमारा केक जो है काफ़ी फ्लैट बनता है और इसका शेप बहुत ही बढ़िया आता है। तो इस तरह से मैं अब नीचे वाले को सबसे ऊपर लगाती हूँ और यहाँ पे मैं अपने केक को क्रम कोट करके रख दूँगी।
थोड़ी देर फ्रिज में सेट होने के लिए। तो आप, अगर आप बिगिनर्स हैं तो बिल्कुल ऐसा ही करें ताकि आपके क्रम्स जो हैं केक के ऊपर ना आए। और यहाँ पे मैंने ले लिया है अपना स्पैचुला और उससे मैं सारी क्रीम को अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और इसमें मेरा लगभग पूरा क्रीम यूज़ हो गया था, बिल्कुल भी क्रीम बचा नहीं था मेरा। तो इस तरह से हमें एक आइडिया होते जाता है धीरे धीरे केक बनाते बनाते कि हमें कितना क्रीम किस केक में यूज़ होने वाला है, उसकी डेकोरेशन के हिसाब से हमें पता लग जाता है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा अपने वीडियो को शॉर्ट करूँगी, इसकी मैं फाइनल लेयर करके थोड़ा सा जल्दी मैं आपको दिखाऊँगी क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो चुकी है। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल वाइट कलर से अपने केक को अच्छे से कोट कर दूँगी। तो यहाँ पे मेरी केक पूरी तरह से अच्छे से फिनिशिंग मैंने इसे केक को दे दिया है। और यहाँ पे मैंने क्रीम में थोड़ा सा ब्लैक कलर मिलाया है और मैं इसे पूरे अच्छे से इस केक बोर्ड को कवर करूँगी जिस तरह से मेरे क्लाइंट ने मुझे बताया था। और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल भी डार्क ब्लैक बिल्कुल नहीं हुआ है। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ हर बार कि ब्लैक कलर लाना क्रीम में बहुत ज़्यादा मुश्किल, मुझे तो लगता है कि पता नहीं कितना ज़्यादा अगर मैं कलर डालूँगी तो जाके ये ब्लैक होगा। मुझे कोई आइडिया नहीं और मैं बिल्कुल भी ज़्यादा कलर यूज़ नहीं करना चाहती अपने केक में, इसलिए मैं हर बार अपने क्लाइंट को ये बिल्कुल अच्छे से बताती हूँ कि डीप ब्लैक बिल्कुल भी लाना पॉसिबल मेरे लिए तो नहीं है, जो कर लेते होंगे उनकी अलग बात है। तो यहाँ पर मैंने फॉन्डेंट से ही एडवोकेट अपने प्लंजर से कट कर लिया था और मैं उसे साइड में लगा दूँगी जिस तरह से मेरे क्लाइंट ने मुझे बोला था और वो साइड में ही था। मैंने, उन्होंने मुझे फ़ोटो भी शेयर की थी। तो इस तरीके से मैं ये सारी चीज़ें सेट कर लूँगी। और इस केक का प्राइस मैंने 500 लिया था और मैं 350 नॉर्मल केक का चार्ज करती हूँ और ये फॉन्डेंट वर्क का मैंने यहाँ पर 150 चार्ज किया है। तो दोस्तों, आज की मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। इस तरह से मैं ढेरों वीडियोस आपके लिए लाती रहूँगी ताकि आप भी बहुत कुछ सीख पाए मेरे साथ साथ और मैंने भी बहुत सारी चीज़ें धीरे धीरे ही सीखी है। तो ये रहा केक का फाइनल लुक। कैसा लगा आपको मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर, कुछ नया सीखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।